Hello friends, welcome to my YouTube channel Infinity Knowledge. आज की वीडियो के अंदर हम प्रूव करने वाले हैं कि cos x plus y equals to cos x dot cos y minus sin x dot sin y क्यों होता है। तो आइए शुरू करते हैं हम आज का वीडियो। तो यहाँ पर ये फॉर्मूला प्रूव करने के लिए मैं क्या लेता हूँ, एक सर्कल लेता हूँ जिसका सेंटर ओरिजिन है और जिसकी रेडियस है वन। आप इसकी रेडियस आर भी ले सकते हो, पर मैं सिंप्लिसिटी के लिए इसकी रेडियस वन ले रहा हूँ। यहाँ पर एक कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम के अंदर हमने सर्कल को लिया है, यहाँ पे एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है। यहाँ पे इस पॉइंट को मैं ओ बोल देता हूँ और पॉइंट ओ के कोऑर्डिनेट है हमारे पास जीरो कोमा जीरो और जो ये सर्कल है इसकी रेडियस है हमारे पास आर और इस एंगल को यहाँ पे मैं बोल देता हूँ एक्स डिग्री। तो यहाँ पे अगर ये एक्स डिग्री है और ये आर है तो यहाँ पे इस पॉइंट के कोऑर्डिनेट हो जाएंगे हमारे पास r cos x comma r sine x. यहाँ पे मैं इस पॉइंट को ए बोल देता हूँ और इसको मैं बोल देता हूँ बी। यहाँ पर ए पॉइंट के coordinate r cos x comma r sine x कैसे हैं ये भी हम देख लेते हैं। हम क्या करते हैं कि जो ट्राइंगल है, ट्राइंगल ओ ए बी, यहाँ पे ये क्या है परपेंडिकुलर, तो इसका जो परपेंडिकुलर होगा वो हो जाएगा ए बी। तो इसके अंदर आप क्या करेंगे, इसके अंदर हम सिंपली साइन एक्स का फॉर्मूला लगाएंगे तो साइन एक्स इक्वल टू हो जाएगा परपेंडिकुलर डिवाइड बाई हाइपोटेनस, यानी A B divide by R. तो ए बी कितना आ जाएगा हमारे पास आर साइन एक्स। तो ए बी क्या है, ए बी हमारा पॉइंट ए का वाई कोऑर्डिनेट, तो वाई कोऑर्डिनेट आ गया यहाँ पे हमारे पास आर साइन एक्स। इसी तरह इसके अंदर हम कॉस एक्स का फॉर्मूला लगाते हैं तो कॉस एक्स इक्वल टू हो जाएगा बेस, बेस कितना है O B divide by hypotenuse, तो यहाँ पे जो ओ बी है वो इक्वल टू आ जाएगा आर कोस एक्स। तो यहाँ पे जो ओ बी है वो क्या है, जो पॉइंट है इसका एक्स कोऑर्डिनेट है, तो इसलिए जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो कितना आ गया हमारे पास आर कोस एक्स। अब इसके बाद में मैं क्या करता हूँ कि एक रेडियस ओ सी लेता हूँ जो कि हमारी पॉजिटिव एक्स एक्सिस से x plus y degree angle बना रही है। तो यहाँ पे ये रेडियस are है और हमने स्टार्टिंग के अंदर माना है कि जो आर है वो वन के इक्वल है, तो हम इसको बाद में वन के इक्वल लिख लेंगे, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो जो पॉइंट सी है इसके कोऑर्डिनेट कितने आ जाएंगे, सी के कोऑर्डिनेट आ जाएंगे हमारे पास r cos x plus y comma r sine x plus y. अब इसके बाद में मैं क्या करता हूँ कि जो ये सर्कल है इसके फोर्थ कोऑर्डिनेट के अंदर एक और रेडियस लेता हूँ। तो फोर्थ कोऑर्डिनेट के अंदर ये एक और रेडियस है, मैं इस पॉइंट को बोल दे रहा हूँ डी, और यहाँ पर जो ये एंगल है उसको हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर मेजर कर रहे हैं और ये एंगल जो है उसको मैं मानता हूँ कि कितना है वाई डिग्री के इक्वल। माइनस वाई क्यों लिखा है इसको मैंने, क्योंकि इसको हमने क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर मेजर किया है किया है।
मैथमेटिक्स के अंदर हम जितने भी एंगल मेजर करते हैं उनको हम पॉजिटिव अक्स एक्सिस से मेजर करते हैं और जितने भी एंगल को हम पॉजिटिव अक्स एक्सिस से एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर मेजर करते हैं उन सबको हम पॉजिटिव लेते हैं और जितने भी एंगल को हम पॉजिटिव अक्स एक्सिस से क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर मेजर करते हैं उनको हम नेगेटिव लेते हैं। अब इसके बाद में हम पॉइंट डी के कोऑर्डिनेट लिखते हैं तो पॉइंट डी के कोऑर्डिनेट आ जाएँगे r cos minus y comma r sine minus y, जो कि हो जाएँगे हमारे पास cos minus y equals to cos y होता है तो r cos y comma minus r sine y. अब इसके बाद में मैं एक सर्कल के ऊपर एक और पॉइंट लेता हूँ पी। तो जो पॉइंट पी है इसके कोऑर्डिनेट कितने हो जाएँगे, जो ये सर्कल है इसकी रेडियस are है तो जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो आर हो जाएगा और वाई कोऑर्डिनेट हो जाएगा ज़ीरो। तो पॉइंट पी है इसके कोऑर्डिनेट कितने हो गए आर कोमा ज़ीरो। अब इसके बाद में मैं क्या करता हूँ कि जो पॉइंट सी है इसको मैं पॉइंट पी से मिलाता हूँ। ये हम क्यों मिला रहे हैं ये भी हम थोड़ी देर में देखेंगे। और एक मैं यहाँ पे जो पॉइंट डी है इसको ऐसे मिलाता हूँ। अब हमने यहाँ पे ये दो लाइन क्यों खींची है ये भी हम देख लेते हैं। ये हमने यहाँ पे इसलिए खींची है क्योंकि ये दोनों इक्वल है। जो सी पी है वो यहाँ पे ए डी के इक्वल है। अब यहाँ पे सी पी ए डी के इक्वल क्यों है, क्योंकि एक वृत्त के अंदर अगर हमारा एंगल समान हो तो उसके सामने की जीवाएँ भी समान होती है। तो यहाँ पर इस डायग्राम के अंदर एक तो एंगल ये है x प्लस वाई और इसके सामने की जीवा है सी पी, और एक यहाँ पे ये एंगल देखिए आप, ये एंगल भी कितना है x प्लस वाई और इसके सामने की जो जीवा है वो है ए डी। तो यहाँ पे ये दोनों एंगल समान है तो वृत्त के अंदर ये दोनों जीवाएँ भी क्या होगी, समान होगी। यहाँ पर जो ये एंगल है इसको आप x माइनस वाई मत लिख दीजिएगा, इसको x माइनस वाई क्यों नहीं लिख सकते वो भी मैं आपको यहाँ पे थोड़ा समझाता हूँ। सपोज कीजिए एक परपेंडिकुलर है यहाँ पे और यहाँ पर ये एंगल है थीटा जो कि हमने मेजर किया है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर, और ये एंगल हो जाएगा हमारा माइनस थीटा क्योंकि ये हमने क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर मेजर किया है। तो बताइए इन दोनों के बीच में एंगल कितना हो जाएगा, थीटा होगा या जीरो होगा? ऑफकोर्स टू थीटा होगा।
अब ये टू थीटा क्यों आया है? क्योंकि हमने जो एंगल मेजर किया है वो यहाँ से लेके यहाँ तक किया है, यानी कंप्लीट एंगल को हमने एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर मेजर किया है, तो इसलिए यहाँ पे ये दोनों ऐड हो जाएँगे और ऐड होके बन जाएँगे टू थीटा। इसी तरह हम यहाँ पे भी बोल सकते हैं कि हमने जो ये एंगल मेजर किया है यहाँ से यहाँ तक का, वो यहाँ से लेके यहाँ तक मेजर किया है, यानी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर मेजर किया है, तो इसलिए जो ये एंगल होगा वो एक्स प्लस वाई हो जाएगा। इसी तरह जो ये एंगल है यहाँ से लेके यहाँ तक, इसको भी हमने एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर मेजर किया है, तो इसलिए ये एक्स प्लस वाई हो जाएगा। अब यहाँ पर आपको ये बात तो पल्ले पड़ गई होगी कि जो सीपी है वो एडी के इक्वल क्यों है। तो यहाँ पे सीपी एडी के इक्वल है, तो हम यहाँ पे सीपी डिस्टेंस निकालते हैं इस डायग्राम से। तो इस डायग्राम से सीपी कितना आ जाएगा, सीपी आ जाएगा यहाँ पे R minus R cos x plus y का square plus zero minus R sine x plus y का स्क्वायर का स्क्वायर रूट इक्वल्स टू है ए डी। तो यहाँ से ए डी कितना हो जाएगा, यहाँ से ए डी हो जाएगा, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ नीचे, ये इक्वल्स टू हो जाएगा ए डी के, और ए डी है हमारे पास R cos x minus R cos y, R cos x minus R cos y का square plus R sine x plus R sine x. इसको जब इसमें से माइनस करेंगे तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पे आ जाएगा आर साइन वाई इसका स्क्वायर और इसका ये रूट ये इक्वल टू हो जाएगा ए डी के। अब दोनों तरफ स्क्वायर रूट है तो दोनों तरफ स्क्वायर कर देंगे हम, तो ये स्क्वायर रूट हट जाएगा। तो स्क्वायर रूट हटा के और ये स्क्वायर को जब हम खोल देंगे तो ये क्या बन जाएगा, आर स्क्वायर. आप यहाँ पे आर इक्वल टू वन भी ले सकते हैं, वरना इसको आर ही रहने दीजिए, क्योंकि वैसे भी ये दोनों साइड से कॉमन आके कट जाएगा। तो इसको चाहे आप आर इक्वल टू वन ले लीजिए, फिर इसको आर ही रहने दीजिए। तो मैं यहाँ पे आर ही रख रहा हूँ इसको। तो ये आर स्क्वायर आ गया minus two R square cos x plus y plus R square cos square x plus y, यहाँ पे ये हो जाएगा R square sine square x plus y equals to R square cos square x minus two R square cos x dot cos y plus r square cos square y plus r square sine square x plus two r square sine x sine y plus r square sine square y. अब यहाँ पे जो ये आर स्क्वायर है वो दोनों तरफ से कॉमन आके कैंसिल आउट हो जाएगा, क्योंकि देखो यहाँ पे भी आर स्क्वायर है, यहाँ पे भी आर स्क्वायर, यहाँ पे भी आर स्क्वायर, यहाँ पे भी आर स्क्वायर, और इस साइड के अंदर यहाँ पे भी आर स्क्वायर, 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 यहाँ पे भी आर स्क्वायर और यहाँ पे भी आर स्क्वायर. तो ये दोनों तरफ से कॉमन लेके हम इसको काट सकते हैं। तो जब इसको हम कैंसिल कर देंगे तो ये बन जाएगा हमारे पास one minus two cos x plus y plus cos square x plus y plus sine square x plus y equals to हो जाएगा ये कोस स्क्वायर एक्स, इसके साथ मैं इसको लिख दे रहा हूँ यहाँ पे प्लस साइन स्क्वायर एक्स, फिर लिख दे रहा हूँ मैं यहाँ पे प्लस कोस स्क्वायर वाई और इसके साथ मैं ये लिख दे रहा हूँ प्लस साइन स्क्वायर वाई, और क्या बच गया यहाँ पे minus two cos x cos y, और यहाँ पे एक ये बच गया, तो ये हो गया plus sine x dot sine y. अब यहाँ पर ये दोनों वन के इक्वल हो जाएंगे क्योंकि sine square theta plus cos square theta या फिर cos square theta plus sine square theta equal to one होता है। यहाँ पे ये दोनों भी वन के इक्वल हो जाएंगे और ये दोनों भी वन के इक्वल हो जाएंगे। तो ये हो जाएगा one minus two cos x plus y plus one equals to one plus one minus two cos x cos y plus, यहाँ पे टू भी था, ये टू, तो यहाँ पे टू भी आएगा, plus two sine x sine y. अब ये हो जाएगा यहाँ पे two minus two cos x plus y equals to two minus two cos x cos y plus two sine x sine y. तो यहाँ पर ये टू से टू कैंसिल आउट हो जाएगा और फिर टू से हम दोनों तरफ डिवाइड कर देंगे, तो यहाँ पर ये हो जाएगा minus cos x plus y equals to minus cos x into cos y plus sin x into sin y. यहाँ पे माइनस से दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा cos x plus y Cos x plus y equals to cos x into cos y minus sin x into sin y. तो यहाँ पर ये हमने प्रूफ कर दिया कि क्यों cos x plus y equals to cos x into cos y minus sin x into sin y होता है। आई होप आपको ये डेरिवेशन समझ में आया होगा। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। Thank you.